Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Smoothening, केराटिन और रिबाउंडिंग से रिलेटेड Side Effects की वीडियो शेयर करूंगी। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को कर दीजिए लाइक। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. Guys, अगर आपने Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाई है या आप करवाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें। इसमें मैं आपके साथ कुछ ऐसे Side Effects शेयर करूंगी जो आपको हो सकते हैं अगर आपने Smoothening करवाई है। अगर आप अपने बालों की प्रॉपर केयर करेंगे, अपने बालों का ज़्यादा ध्यान रखेंगे तो आप ही, आप अपने बालों की अच्छी केयर कर सकते हैं। आपके बाल लॉन्ग टाइम तक स्ट्रेट रहेंगे, hair fall आपको नहीं होगा। गाइस, जब हम Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाते हैं ना तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा Thin हो जाते हैं, हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा पतले हो जाते हैं। अगर तो आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं, घने बाल हैं तो आप Smoothening करवा लीजिए। अगर आपके बाल पहले ही बहुत ज़्यादा पतले हैं, बहुत ही हल्के बाल हैं आपके, तो आप Smoothening मत करवाइए, उससे आपके बाल और भी ज़्यादा पतले हो जाएंगे। तो Smoothening करवाने से ना अ, कुछ दिन बाद बाल काफ़ी ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं, बालों में शाइन बिल्कुल भी नहीं रहती है। ऐसे में आप मास्क का यूज़ ज़रूर कीजिए। आगे मैं आपको बताऊंगी कि आप कौन से मास्क का यूज़ कर सकते हैं। Smoothening अगर आपने करवाई है तो आपको अपने बालों की प्रॉपर केयर करनी पड़ेगी। पॉनीटेल कम कीजिए, बालों पर ऑयलिंग भी कीजिए, इसके अलावा अच्छा वाला शैम्पू यूज़ कीजिए, सीरम का यूज़ ज़रूर कीजिए। सीरम को कभी भी स्किप मत कीजिए अगर आपने Smoothening, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाई है। सीरम को आपको लेंथ पर लगाना है और जितनी भी अमाउंट आपके हाथों में बच जाती है उसे आपको स्कैल्प पर लगाना है। सीरम लगाने से आपके बालों में टेंगल्स कम पड़ेंगे। अगर टेंगल्स कम पड़ेंगे तो आपका hair fall भी कम होगा। सीरम के यूज़ से आपके बालों में इंस्टेंट शाइन आ जाती है, बालों में टेंगल्स कम पड़ते हैं। तो सीरम का आप यूज़ ज़रूर कीजिए। मैं यहाँ, मैं स्ट्रिक्स के सीरम का यूज़ करती हूँ। आपको जोन सा सीरम अच्छा लगता है आप उस सीरम का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ कीजिए, पॉनीटेल कम कीजिए, बालों में बैंड पड़ सकता है। कॉम्बिंग बार-बार आपको करते रहना और आपको अपनी कॉम का अलग रखनी है, आपको अपनी, अ, कॉम। तो गाइज़ आप कैचर का यूज़ कर सकते हैं, इस तरह से हाफ कैचर कर लीजिए। इससे आपके बाल आपको बिल्कुल डिस्टर्ब भी नहीं करेंगे, आपके मुंह पर नहीं आएंगे। और इसमें बालों, ए, कैचर की है, लगाने से ना बालों में बैंड भी बिल्कुल नहीं पड़ता है, बाल आपके बिल्कुल भी फोल्ड नहीं होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी Smoothening लंबे टाइम तक चले, लंबे टाइम तक आपके बाल बिल्कुल स्ट्रेट रहें, तो आप स्क्रंचीज़ का यूज़ कीजिए। आप मोटे वाले टाइट रबर बैंड का यूज़ मत कीजिए। इस तरह की आप स्क्रंचीज़ का यूज़ कर सकते हैं जो लोकल मार्केट स्टोर में ईजिली आपको मिल जाते हैं। इससे आपको बिल्कुल लूज़ पॉनीटेल करनी है और बहुत ज़्यादा देर के लिए पॉनीटेल करके नहीं रखनी है। इसे बीच में ओपन कर लीजिए, जैसे कि थोड़ी देर के लिए आपने किया, फिर इसे आप ओपन कर सकते हैं। और ये वाले स्क्रंचीज से आपके बाल बिल्कुल भी फोल्ड नहीं होंगे, बालों में बैंड बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो गाइस Smoothening करवाने के बाद ना हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, हमें hair fall होने लग जाता है। तो ऐसे में आपको अपने बालों पर ऑयलिंग ज़रूर करनी है, ऑयलिंग को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। कई लोग ये सोचते हैं कि Smoothening करवाने के बाद हमें ऑयलिंग नहीं करनी चाहिए, तो ये बिल्कुल गलत है। आप ऑयलिंग कीजिए, बिल्कुल हल्के हाथों से थोड़ी थोड़ी ऑयलिंग कॉटन की हेल्प से अपने बालों पर कीजिए। आप आंवला ऑयल यूज़ कर सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। कॉटन की हेल्प से थोड़ी थोड़ी ऑयलिंग ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आपको इस तरह के रबड़ बैंड का यूज़ करना है। स्क्रंचीज इसे बोलते हैं। ये लोकल मार्केट स्टोर में आपको टेन रुपीज़ ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएंगे। इससे आपके बालों में बेंड भी नहीं पड़ेगा, आपके बाल फोल्ड भी नहीं होंगे। अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके बालों पर Side Effects काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलेंगे और आपकी Smoothening लंबे टाइम तक चलेगी। तो गाइज़ इसके अलावा ना शैम्पू आपको प्रोफेशनल यूज़ करने हैं, जो आप नॉर्मली Smoothening करवाने से पहले शैम्पू यूज़ करते थे, जैसे कि क्लिनिक प्लस, डव शैम्पू, ये सब आपको शैम्पू यूज़ नहीं करने हैं, आपको प्रोफेशनल शैम्पू यूज़ करने हैं। आप बायोलाज या मैट्रिक्स का शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत ही अच्छे अच्छे लॉरियल वगैरह के शैम्पू हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ जैसे कि मैंने आपको बताया कि Smoothening करवाने से बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, तो आप मास्क का यूज़ ज़रूर कीजिए। पंद्रह दिनों में एक बार आप अपने बालों पर मास्क ज़रूर लगाइए। इसकी मैंने अलग से वीडियो भी अपने चैनल पर शेयर की है कि मास्क को हमें किस तरह से यूज़ करना है। मैं मैट्रिक्स बायोलाज का मास्क यूज़ करती हूँ। इसके अलावा सीरम तो मैंने आपको बताया है कि सीरम का यूज़ ज़रूर करना है, इससे बालों में टेंगल्स कम पड़ते हैं। ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो गाइज़ अगर आपने Smoothening करवाई है ना तो हाई पॉनीटेल बालों पर बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, लुक बड़ी अच्छी आती है। तो अगर आपको भी हाई पॉनीटेल अच्छी लगती है तो आप स्क्रंचीज़ का यूज़ कीजिए और हाई पॉनीटेल बहुत ज़्यादा देर के लिए करके मत रखिए, क्योंकि जब हम हाई पॉनीटेल करते हैं ना तो वो वो वाली जगह से हमारे बाल फोल्ड हो जाते हैं, मुड़ जाते हैं, फिर Smoothening वाली लुक बिल्कुल भी नहीं रह जाती है। बस इन्हीं छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है तो आपके बालों पर Side Effect आपको कम देखने को मिलेंगे। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.